हाँ तो बहुत हो गया काम की बात। इस वीडियो में बात करते हैं पैसों की। एक एक्टर कैसे अपने एक्टिंग के साथ साथ खाली टाइम पे पैसा कमाए, उसके ऊपर ही आज का वीडियो है कि Part Time job एक एक्टर के लिए क्या क्या होता है। तो मैं ऐसे तीन Part Time job आपके लिए लाया हूं जो आप एक्टिंग के साथ साथ जब आप फ्री रहिएगा, जिस दिन आपका shoot नहीं रहेगा या फिर जब आपका shoot खत्म हो जाएगा, जब आप खाली बैठे हुए रहिएगा, तो उस टाइम पे आप पैसा कमाने के लिए और क्या क्या कर सकते हैं। तो इसके ऊपर आज का वीडियो है कि थोड़ा ज्ञान की बातें तो हो ही गया है, अब पैसों की बातें भी किया जाए। तो इस वीडियो में तीन जॉब के ऊपर मैं बात करूंगा आपसे जो आप एक्टिंग के साथ साथ कर सकते हैं और आपका एक्टिंग भी उससे डिस्टर्ब नहीं होगा और पैसा भी आप कमा सकते हैं। तो पहला जॉब है असिस्टेंट डायरेक्टर का। बहुत सारे एक्टर असिस्टेंट डायरेक्टर का काम किए हैं। जितने भी फिल्म में आप एक्टर देखे हैं जो फिल्मी बैकग्राउंड से आए हैं, जैसे ऋतिक रोशन, वरुण धवन, अर्जुन रामपाल, रणवीर सिंह, रणबीर कपूर, ऋषि कपूर का बेटा है या फिर अनिल कपूर का जो बेटा है, ये अनुपम खेर का बेटा, ये सारे के सारे असिस्टेंट डायरेक्टर रह चुके हैं और उसके बाद फिर ये एक्टर बने हैं। तो एक्टिंग के साथ साथ असिस्टेंट डायरेक्टर का भी काम करते हैं एक्टर्स, उससे उनको हेल्प भी मिलता है शूटिंग के टाइम पे कैसे एक्टर परफॉर्म करते हैं, एक्टर कहाँ कहाँ गलती करते हैं, एक एक्टर के अंदर में डायरेक्टर क्या देखता है, एक एक्टर को क्या क्या चीज़ से बचना चाहिए, ये सारा चीज़ एक असिस्टेंट डायरेक्टर को पता रहता है। और जब एक्टर्स वही काम को करता है एक असिस्टेंट डायरेक्टर के तौर पर ना, तो वो देखता है, ऑब्जर्व करता है और जब वो खुद एक्टर बनता है तो उस चीज़ को दूर करता है। तो एक एक्टर को असिस्टेंट डायरेक्टर का काम हमेशा करना चाहिए खाली टाइम पे, और बहुत सारे ऐसे एक्टर किए भी हैं और उसके बाद उनका अच्छा रिजल्ट भी आया है। अब जितने सारे एक्टर का मैं नाम लिया हूँ ना, रणबीर कपूर, रणवीर सिंह, अनुपम खेर का बेटा जो हर्षवर्धन है, या फिर संजय दत्त, आमिर खान, अर्जुन रामपाल, विवेक ओबराय, ये सारे के सारे एडी रह चुके हैं, असिस्टेंट डायरेक्टर रह चुके हैं। और आज इनको आप देखिए कितने अच्छे एक्टर हैं, माइंड ब्लोइंग एक्टर हैं यार, सुपरस्टार हैं बॉलीवुड के, और बहुत सारा पैसा छाप रहे हैं आज के डेट में। तो ये सारे एक्टर इसलिए अच्छा बन पाए क्योंकि ये कैमरा के पीछे से एक्टिंग करते हुए देखे हैं मेन एक्टर को, और उसके बाद उसके बारीकी को समझे हैं। ये ये भी देखे हैं कि जो डायरेक्टर परफॉर्म करवा रहा है अपने एक्टर को, वो क्या देखना चाहता है उस एक्टर के अंदर में, क्या उसे चाह रहा है, उस चीज को कैसे बाहर एक्टर को निकालना चाहिए, इन सारी चीजों को ऑब्जर्व किया है और ये उनको हेल्प किया है एक्टिंग में। तो एक्टर के लिए असिस्टेंट डायरेक्टर का काम बहुत बढ़िया है। जब आप फ्री बैठे हुए रहिएगा तो आप जरूर असिस्टेंट डायरेक्टर का काम कीजिए, आपको पैसा भी मिलेगा और आपका एक्टिंग में भी सुधार होगा और आपका अच्छा एक नेटवर्क भी बनेगा। आप कैमरा के पीछे वाले लोगों से आपका दोस्ती होगा तो ये आपको आगे काम दिलाने में भी हेल्प करेगा। हालांकि काम तो आपका मेन आपके अंदर का स्किल आपको दिलाएगा, आपके अंदर का टैलेंट आपको दिलाएगा, लेकिन नेटवर्किंग बहुत ज़्यादा हेल्प करता है एक एक्टर को काम दिलाने में। तो एक्टर के लिए पहला Part Time job है असिस्टेंट डायरेक्टर का, आप जरूर कीजिए खाली टाइम में जब आप बैठे हुए हैं तो। दूसरा जॉब के बारे में बात करते हैं। दूसरा जॉब है असिस्टेंट कास्टिंग डायरेक्टर का। एक एक्टर को कास्टिंग डायरेक्टर के अंदर में जब काम करता है ना, तो उसको पता चलता है कि कहां कहां से काम आता है, कौन कौन प्रोडक्शन हाउस काम खोज रहा है और वो कैसे एक्टर को देखता है, कैसे एक्टर को स्क्रूटनी करता है, किस तरह के एक्टर को वो लेता है, क्या क्या चीज एक्टर के अंदर में वो देखता है, किस तरह का ट्रेट्स खोजता है, किस तरह से एक्टर उस ट्रेट्स को मिस करते हैं, किस तरह से एक्टर अच्छा परफॉर्म नहीं करते हैं। ये कास्टिंग डायरेक्टर के साथ जब आप काम कीजिएगा तो वहां से आपको ये बहुत ज्यादा हेल्प करेगा, बहुत ज्यादा जानकारी आपको मिलेगा। ये सारा चीज शूटिंग के टाइम पे क्या क्या होता है एक एक्टर को पता होना चाहिए। कास्टिंग डायरेक्टर कैसे कास्ट करता है, किस तरह से ऑडिशन लेता है, एक्टर कहाँ पे गलती करता है। तो जब आप ऑडिशन दे लेते हैं उसके बाद का प्रोसेस क्या होता है, उसके बाद सेकंड राउंड ऑडिशन जो होता है जिसको लुक टेस्ट कहते हैं, उसमें एक्टर कैसे परफॉर्म करता है, उसमें क्रिएटिव डायरेक्टर या फिर राइटर्स या फिर डायरेक्टर्स या फिर कास्टिंग डायरेक्टर क्या देखता है, वो सारा कुछ आपको पता चलेगा जब आप असिस्टेंट कास्टिंग डायरेक्टर के साथ काम कीजिएगा तो। और वहां से आपको पता चलेगा कि कौन कौन प्रोडक्शन हाउस में रियल काम होता है, कौन कौन प्रोडक्शन हाउस रियल में काम करता है, कितना पैसा मिलता है, कैसे कास्टिंग डायरेक्टर पैसा कमाता है, ये सारा कुछ पता चलेगा। तो फ्री टाइम में कास्टिंग डायरेक्टर के पास भी जाके आप जरूर काम कीजिए, वहां से आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगा आपके एक्टिंग में, आपके काम करने के टाइम में आपको पैसा मिलेगा यार जब आप फ्री में बैठे हुए रहिएगा अपने घर में तो। क्योंकि होता क्या है ना कि शूटिंग हमेशा नहीं होते रहता है। एक बार आपका जब ऑडिशन क्रैक हो जाता है, जब आप शूटिंग करने जाइएगा तो जब तक आपका ट्रैक है तभी तक आपका शूटिंग होगा। उसके बाद जब आपका ट्रैक खत्म हो जाएगा या फिर जब आपका सीरियल ऑन एयर होना बंद हो जाएगा तो आप खाली बैठे हुए रहिएगा और ऑडिशन देते हुए रहिएगा। उस टाइम पे आपके पास पैसा आना खत्म हो जाएगा, आपका जमा हुआ जो पैसा है ना वही पैसा आपका खर्च होगा। तो जब पैसा नहीं आता ना तो माइंड में बहुत सारा निगेटिव बात आता है। तो उसी खाली टाइम के ऊपर मैं बात कर रहा हूँ कि वो खाली टाइम में आप क्या कीजिएगा जिससे कि आप इंगेज भी रहिए और आपका अंदर का जो एक्टिंग का जो कीड़ा है वो भी ना मरे और आप मतलब टीवी इंडस्ट्री से, आप फिल्मों से, आप फिल्म मेकिंग से जुड़े हुए रहिए। तो इसीलिए ये दो जॉब मैं आपको बताया हूँ, पहला असिस्टेंट डायरेक्टर का, दूसरा असिस्टेंट कास्टिंग डायरेक्टर का। इन दो जॉब को आप जरूर कीजिए। लेकिन तीसरा जो जॉब है वो थोड़ा सा लिख से हटके है, वो थोड़ा फिल्म मेकिंग से हटके है, लेकिन वहाँ पर भी पैसा बहुत है और वहाँ पर भी आपको हेल्प करेगा आपके एक्टिंग में, आपके पर्सनालिटी डेवलपमेंट में, आपके लुक एंड फील में, आपका बोलने का तरीका में। और वो जॉब है कॉल सेंटर का। बहुत सारे एक्टर्स को मैं देखा हूँ कॉल सेंटर में जॉब करते हुए। हालांकि मैं तो आपको ये प्रीफर नहीं करूंगा थर्ड वाला, लेकिन ये आपको हेल्प इसलिए करेगा क्योंकि यहाँ पर आपको बोलने का जो तरीका है ना उसमें बहुत सारा चेंज आएगा। होता क्या है कि हम लोग जिस स्टेट से बिलोंग करते हैं, जैसे मैं बिहार से बिलोंग करता हूँ, तो मेरे आवाज़ में आप देखते होंगे, मेरे बोलचाल में देखते होंगे कि मेरा बिहारी टोन आता है, मेरा बिहारी एसेंट आता है। और यही दिक्कत है हर एक एक्टर के साथ कि वो जिस स्टेट से बिलोंग करता है या जिस जगह से बिलोंग करता है, उसका आवाज़ में, उसका बोली में, उसका चाल में, उसका लुक में, उसका हर एक चीज़ में ना उस स्टेट का पूरा निचोड़ उसके अंदर रहता है और वो बाहर नहीं हो पाता है। उसको बाहर करने में समय लगता है क्योंकि उसके ऊपर वो काम नहीं करता है, उसके ऊपर होमवर्क करेगा तो बाहर कर लेगा लेकिन कर नहीं पाता है। जब आप कॉल सेंटर में जॉब कीजिएगा तो वहां पर यही चीज आपका दूर हो जाएगा। वहां पर आपका बिल्कुल स्टैंडर्ड लैंग्वेज हो जाएगा, आप बिल्कुल फर्राटेदार इंग्लिश या फर्राटेदार हिंदी बोलिएगा तो आपका जो लैंग्वेज है ना उसमें बहुत सारा इंप्रूवमेंट होगा। और ये एक्टर के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है कि उसका लैंग्वेज से पकड़ ना पाए कोई कि ये किस जगह का रहने वाला है। उसका लैंग्वेज बिल्कुल यूनिवर्सल हो, जो हर एक जगह एक्सेप्टेड हो, जहां पर हर एक जगह उस लैंग्वेज को लोग एक्सेप्ट करता हो। ये एक्टर्स के लिए जरूरी होता है। और कॉल सेंटर में जॉब करने से आपको ये हेल्प मिलेगा, पहला कि आपका लैंग्वेज बहुत ज्यादा इंप्रूव होगा, दूसरा कि आप जितना ज्यादा बात कीजिएगा लोगों से, जितना ज्यादा आप फोन पे बात कीजिएगा, जितना ज्यादा मतलब आप बोलिएगा ना, उतना ज़्यादा आपका गला साफ होगा। एक्टर्स का गला साफ होना बहुत जरूरी है। वो अपने आवाज़ के ऊपर काम करता है, आवाज़ में उसका बदलाव होना जरूरी है, वो तरह तरह का आवाज़ निकाल सके, आवाज़ के ऊपर एक्टर्स काम करता है। इसके ऊपर मैं आपको एक डिटेल वीडियो बनाऊंगा, लेकिन इसलिए मैं भी आपको बता रहा हूँ कि कॉल सेंटर में जब आप जॉब कीजिएगा ना तो आप इतना ज़्यादा बोलिएगा ना पूरा रात या पूरा दिन कि आपका आवाज़ में काफ़ी सारा चेंजेज आएगा। आपको बोलने से आपका गला साफ होता है। सिंगिंग के क्षेत्र में कहा भी गया है कि रियाज करो, रियाज करो, रियाज करो। रियाज यही है कि आप जितना ज़्यादा गाना गाइए, आप जितना ज़्यादा मतलब यूज कीजिए अपना गला को, तो एक्टर्स के लिए भी गला उतना ही ज़्यादा जरूरी है। उसका गला जितना ज़्यादा साफ रहेगा उसका आवाज़ में उतना ज़्यादा मॉड्यूलेशन आएगा। तो गला का साफ होना जरूरी है और वो तब साफ होगा जब आप ज़्यादा बोलिएगा। और कॉल सेंटर में जॉब करने से आपका गला काफ़ी ज़्यादा साफ होता है। तीसरा कि आपके अंदर प्रोफेशनलिज्म आएगा। एक एक्टर के अंदर प्रोफेशनलिज्म का होना बहुत ज़्यादा जरूरी है। वो मैनर्स उसको हेल्प करता है ऑडिशन के टाइम पे, मैनर्स उसको हेल्प करता है कैरेक्टर को समझने में, मैनर्स उसको हेल्प करता है शूटिंग के टाइम पे। और प्रोफेशनलिज्म आदमी बहुत ज़्यादा मैनर के साथ रहते हैं, उनको हर एक काम टाइमली होता है। और एक्टर्स के साथ क्या है कि वो अपने अनुसार से सारा काम करता है। वो लेट आएगा शूटिंग पे, उसका खाने का शेड्यूल बहुत गंदा रहता है, वो मतलब ड्रिंक करता है, वो पार्टी करता है, वो मतलब हर एक ऐसा काम करता है जो उसको गंदा बनाता है, जो उसका मतलब लुक एंड फील गंदा कर देता है। और ये चीज जब आप जॉब कीजिएगा ना तो वहां पर आपका सुधार होगा। वहां पर आपको टाइमली आना है, टाइमली जाना है, बिल्कुल शर्ट टक इन होना चाहिए, आयरन किया हुआ होना चाहिए, साफ होना चाहिए, टाई लगा हुआ होना चाहिए, मतलब बिल्कुल टिप टॉप में आपको रहना पड़ेगा जब आप कॉल सेंटर में जॉब कीजिएगा तो। तो ये आपको हेल्प करता है कि आपको मैनर के साथ रखता है। इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि कॉल सेंटर में जॉब करने से आपको इस तरह का फायदा। और अगला फायदा है कि आपको पैसा भी मिलेगा। पैसा आएगा तो आपके अंदर निगेटिविटी नहीं आएगा, वापस वही बात आ गया, जब निगेटिविटी नहीं आएगा तो आपका माइंड साफ रहेगा। अगला जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कॉल सेंटर में जॉब करने से कि आप जॉब के साथ साथ ऑडिशन भी दे सकते हैं। वो इसलिए क्योंकि आप नाइट शिफ्ट में जॉब कीजिए, वो भी पार्ट टाइम कीजिए, चार घंटा वाला या पांच घंटा वाला, वो भी नाइट में कीजिए। दिन में आप ऑडिशन दीजिए और रात में जाके आप जॉब कीजिए, तो आपको पैसा भी आ रहा है, आप ऑडिशन भी दे रहे हैं खाली समय में, और आपका दोनों काम हो रहा है। तो ये तीन जॉब बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है किसी भी एक्टर्स को खाली समय में करने के लिए। और ये तीन जॉब मैं इसीलिए आपके साथ शेयर कर रहा हूँ क्योंकि ये आपको हेल्प करता है आपके एक्टिंग स्किल को निखारने में। आपके पास पैसा आएगा तो आपके अंदर निगेटिविटी नहीं आएगा, और आपका नेटवर्क अच्छा होगा, आपका लैंग्वेज अच्छा होगा, आपका आवाज का मॉड्यूलेशन आएगा। आप मतलब हर एक तरह से अपने आप को फिट रखिएगा, इंडस्ट्री से बाहर आप नहीं रहिएगा, आप इंडस्ट्री के अंदर रहिएगा, सारा जानकारी आपको मिलेगा। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो जरूर लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के बीच में शेयर भी कीजिएगा, और सब्सक्राइब नहीं किया ना तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तब तक के लिए कीप वॉचिंग एंड जय हिंद दोस्तों।